आवाज आती है गाड़ी।
Good morning to all, very good morning बच्चों। आ जाइए सब लोग और शुरू करते हैं अपने वर्क को। क्लास आपकी लाइव हो चुकी है। आज हमारा सेट नंबर 48 है जिसको हम करने वाले हैं। So come on to the class and let us start the pedagogical practice today. <clears throat> जी बच्चों, very good evening, good morning Chandni, I am fine thank you. Dev Kumar, Saroj, Pramila ji, Anuj, Itishree, Poonam, Rupesh, Ruchi, Chandni, Nikhat, Kundan, Komal, very good morning बच्चों जी। साधना, प्रीति, स्मृति, अच्छा कल के पेपर के लिए बिल्कुल बिल्कुल, बस ज़्यादा हाई नहीं करना है। हाई तो होना चाहिए, यानी कि हमें ए-, एक तरह से टेंशन तो होनी चाहिए, बट वो ज़्यादा ना हो, तो थोड़ी बहुत फिक्र होनी चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा ना हो जिससे कि डिस्टर्ब ना हो जाए आप लोग। ठीक है बच्चों जी, मैं समझ पा रहा हूँ चीज़ों को। 25 किलोमीटर दूर दिया है आईटी कंपनी में। ओके ओके ठीक है प्रीति, कोई बात नहीं है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने वर्क को। और जहां तक मुझे पता है कि पेपर आपके ऑनलाइन ही होंगे। बीच में एक र्यूमर थी कि it might be that it would happen offline, but now it's clear that it would be online again. और देखते हैं आज के पेपर के बाद में क्या होता है। आई थिंक उस दिन के बाद में आज ही आपका पहला पेपर होगा। जी बच्चों, तो चलिए लेते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 1। और बच्चों क्वेश्चन नंबर 1 कहता है हमें कि direct method puts emphasis on. तो सब बच्चों को बताना है कि डायरेक्ट मेथड किस पे एम्फेसिस करता है। तो बच्चों बताइए आप लोग कि डायरेक्ट मेथड बेसिकली हमारा किस पे एम्फेसिस करता है। क्वेश्चन नंबर 1 को देखेंगे, क्या ये एम्फेसिस करता है direct use of English in meaningful situation, sound पे, या बच्चों it, uh, emphasize on rules of grammar, या फिर ट्रांसलेशन, uh, ट्रांसलेशन इन हिंदी। 1 का ए सब बच्चे बता रहे हैं। ओके ठीक है, यशिका, स्मृति, अनुज, कुंदन, पूजा, निखित, बिल्कुल ठीक है बच्चों। देखो डायरेक्ट मेथड का मीन्स है कि वो बेसिकली किस पे फोकस करता है, उसी लैंग्वेज पे जिसमें हम, जिसको हम सीख रहे हैं, यानी टारगेट लैंग्वेज यानी कि एल टू को। तो इसका मीन्स सीधा बनेगा डायरेक्ट यूज ऑफ English, इसका मीन्स बना direct use of English in meaningful situations. Correct बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन नंबर देखते हैं टू। सेकंड नंबर कहता है बच्चों कि Indian learners of English generally suffer from the following tag weakness. तो मतलब सीधी सी बात यहाँ पे क्या है कि इंडियन लर्नर्स की बच्चों बात हो रही है और English में बात हो रही है कि English में जनरली उनको कौन सी वीकनेस रहती है, सबसे बड़ी वीकनेस बच्चों क्या है उनके लिए। तो देखो, थिंक दे नो एवरीथिंग, कि वो जानते हैं कि वो सब कुछ जानते हैं, या नेट सेटिंग करते हैं, या फिर इनेबिलिटी टू अंडरस्टैंड प्रोनाउंसिएशन, या बच्चों राइट ईमेल्स। बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे बच्चों, उनकी सबसे बड़ी इनेबिलिटी होती है अंडरस्टैंड करने की प्रोनाउंसिएशन को। और सबसे मजेदार बात ये इंडियन के साथ में कि जब उन्हें प्रोनाउंसिएशन नहीं आता तो वो अपने अकॉर्डिंग बना देते हैं। वो बच्चों प्रोनाउंसिएशन अपने अकॉर्डिंग, जैसे मैं आपको बताता हूं ये वर्ड, अब जरा इस वर्ड को बोल के देखो, एस यू आर ई, हम इसको सब श्योर कहते हैं, श्योर, राइट बच्चों, जबकि इस करेक्ट वर्ड जो है श्योर, मतलब श की आवाज आएगी, बट बच्चों श्योर है, श्योर। लेकिन श्योर कभी नहीं बोलेंगे आप, अगर आपने बोल भी दिया तो सामने वाला आपको गिरा लेगा। का मतलब है कि प्रोनाउंसिएशन की सबसे बड़ी हमें प्रॉब्लम होती है। Getting everyone? So it is inability to understand pronunciation. जी बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। बच्चों थर्ड नंबर कहता है कि <clears throat> कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस इंक्लूड्स, कि कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस जो होता है बच्चों वो क्या इंक्लूड करता है, हमें ये देखना है। नंबर वन, ओनली ग्रामेटिकल नॉलेज, क्या बच्चों उसमें सिर्फ ग्रामेटिकल नॉलेज होती है, या फिर both grammatical knowledge and the ability to use this knowledge to perform different functions, या फिर ओनली एब्स्ट्रैक्ट, या फिर ओनली लिंग्विस्टिक। बिल्कुल सही बच्चों, बी आएगा, बहुत अच्छे। देखो आप पकड़ पा रहे हैं चीजों को, बहुत अच्छे आंसर करें, वेरी नाइस एवरीवन, बहुत अच्छे शमीम, गुड आनंद, रुचि, मैथमेटिक्स, बहुत अच्छे बच्चों। अब देखेंगे आप क्वेश्चन नंबर फोर। बच्चों फोर नंबर कहता है आपको कि teaching comprehension is difficult because the reader is not familiar. तो बताओ जो टीचिंग कॉम्प्रिहेंशन होता है वो बड़ा मुश्किल है क्योंकि, अ, जो रीडर है वो फैमिलियर नहीं है बच्चों, किससे? ऑथर से, with the age in which the piece is written, या फिर with the use of idiomatic phrases, या बच्चों विद द पैसेज। तो बताओ किससे वो एक तरह से फेमिलियर नहीं होगा।
ऑल राइट बच्चों देखो, पैसेज नहीं, पैसेज की तो बात बन जाएगी, लेकिन सबसे बड़ी बात आती है वहां पे idiom, use of idiomatic phrases, मतलब जिनकी वजह से पूरा पैसेज में समझ में नहीं आता, तो बेसिकली बात इनकी जाती है। या अगर मैं इडियोमेटिक फ्रेज की बात कहूं आपकी vocabulary से, तो वो भी वही है। तो बच्चों vocabulary की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, दैट इज द रीजन के reader is enable to understand the whole comprehension. तो आंसर बच्चों हमारा यहाँ पे सी बनेगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 5 पे। The structural approach stretches, stresses on the importance of. तो बताओ बच्चों स्ट्रक्चरल अप्रोच किस पे स्ट्रेस करती है? स्पेलिंग पे, फ्लुएंसी पे, vocabulary पे, या बच्चों सेंटेंस स्ट्रक्चर पे? बताइए सब बच्चे। ठीक है, बहुत अच्छी बात है नरगेश, इट्स गुड। 100% बच्चों देखो स्ट्रक्चरल अप्रोच की बात है तो सीधी सी बात है वो वर्ड्स पे, फ्लुएंसी पे, vocabulary, इन सबसे ज्यादा वो किस पे फोकस करेगी बच्चों? सेंटेंस के स्ट्रक्चर पे। करेक्ट एवरीवन? तो आंसर हमारा बच्चों डी बनेगा। वेरी नाइस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 को। Audio lingual method is based on, कहता है कि जो ऑडियो लिंगुअल मेथड है वो बच्चों किस पे बेस्ड है? ग्रामेटिकल एक्सप्लेनेशन पे, एनालिसिस ऑफ कंटेंट पे, मेमोराइजेशन ऑफ डायलॉग्स पे, या बच्चों वॉरिंग प्रैक्टिस पे। जी बच्चों बताइए। Okay, good morning, good morning बच्चों देखो ध्यान से, <clears throat> अगर हम बात करें ऑडियो लिंगुअल तो आप देख सकते हैं ऑडियो लिंगुअल का मीन्स किससे गया? ऑडियो चाहिए आपको यानी डायलॉग्स चाहिए, और लिंगुअल का मीन्स है लैंग्वेज का उनमें यूज होना चाहिए, मतलब ये बोलने से रिलेटेड है। तो अगर हम करेंगे तो बच्चों यहाँ पे 100% हम मेमोराइजेशन ऑफ डायलॉग्स करते हैं। इसमें अगर आप देखेंगे तो हम क्या करेंगे, मेमोराइजेशन ऑफ डायलॉग। यही तो आपका ऑडियो लिंगुअल है भाई। आपको क्या किया जाता है, आपको सुनाया जाता है, आप लिसनिंग करते हैं, उसके बाद स्पीकिंग करते हैं, यही आपका ऑडियो लिंगुअल है। तो आंसर हमारा बच्चों क्या गया यहाँ पे, 6 का सी गया है। क्वेश्चन नंबर आते हैं बच्चों 7 पे, और 7 नंबर कहता है व्हाई इज टेस्टिंग नेसेसरी। टेस्टिंग जो होती है वो जरूरी बच्चों क्यों है? Number 1, testing is necessary for proper utilization of language resources, necessary to know the achievement of the learners levels, या फिर बच्चों testing is necessary to know the competence of the teacher, या फिर necessary to promote the learner. अब आप खुद बताइए हम बेसिकली टेस्टिंग क्यों करते हैं? आपने देखा हो बच्चों रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करने के लिए, बच्चों की प्रॉब्लम्स को देखने के लिए, गैप्स को फिलअप करने के लिए। तो 100% अगर हम देखें टीचर का कॉम्पिटेंस नहीं, ये तो हो सकता है, तो एक अदर ऑप्शन है, लेकिन सबसे बड़ी बात है testing is necessary to know the achievement of the learner.
Achievement of the learner, कि एक बच्चे ने क्या अचीवमेंट किया है, इसी को जानने के लिए हम बेसिकली टेस्टिंग का बच्चों यूज करते हैं, फीडबैक देखने के लिए। सही बात होगी हमारी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और बच्चों क्वेश्चन नंबर देखते हैं 8। क्वेश्चन नंबर 8 को देखो, लिखा है 8 नंबर पे कि टीचिंग प्रोज, अगर आप प्रोज पढ़ाते हैं तो बच्चों ये क्या इंक्लूड करता है? Reading skills, listening skills, speaking skills या फिर राइटिंग स्किल्स। सबसे बड़ी बात है प्रोज राइटिंग, प्रोज टीचिंग की बात हो रही है बच्चों। प्रोज का मतलब समझते हैं आप क्या होता है, जैसे पैसेज कॉम्प्रिहेंशन आप करते हैं। ऑलराइट, ध्यान से देखो, prose teaching, teaching prose includes. बच्चों आप क्या करोगे, जैसे आप ये समझ लो प्रोज में, प्रोज में मैं आपको बता देता हूं क्या क्या होता है। प्रोज में होती है बच्चों स्टोरी, प्रोज में होता है आपका एसे, प्रोज में होता है आपका न्यूज़पेपर, प्रोज में होती है आपकी मैगजीन्स, पैम्पलेट्स, और जितनी भी ऑटोबायोग्राफी, बायोग्राफी, ये सब, ये सब का सब आपका प्रोज में आता है। मतलब यहाँ पे कहने का मीन्स है राइम का यूज नहीं होता, रिदम का यूज नहीं होता। तो बच्चों इसमें रीडिंग स्किल्स बनेंगी ना, आप रीड ही तो करते हैं ना उसको। बिल्कुल सही बात है प्रोमिला। तो आंसर हमारा बच्चों ए बनेगा। कई बच्चों ने करेक्ट आंसर कर दिया, कृष्णा ने, पूनम ने, नितेश ने, काजल ने, प्रोमिला छोटी जी, कुंदन बिल्कुल ठीक है, आकांश, शमीम, मीनू बिल्कुल ठीक है, चांदनी। तो आंसर बच्चों आपका ए गया है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 9 को देखते हैं आप लोग, और जरा 9 को चेक करो सब बच्चे। 9 नंबर कहता है कि communicative approach to ELT emphasizes on. तो बताओ बच्चों कम्युनिकेटिव अप्रोच जो ईएलटी की है ये किस पे एम्फेसाइज करती है? ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस पे, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस पे, थिंकिंग कॉम्पिटेंस पे, या बच्चों राइटिंग कॉम्पिटेंस पे? आप खुद बताएंगे। कम्युनिकेटिव अप्रोच का मीन सीधा ही बात है, ये ईएलटी नहीं बच्चों सीएलटी है, ये बेसिकली गलत लिखा गया है कहीं से, सीएलटी बनेगा, सीएलटी। एग्जैक्टली बच्चों कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस पे, क्योंकि सीएलटी में मींस और एंड्स दोनों ही आपके क्या होते हैं, इंटरेक्शन होता है, यानी कि कम्युनिकेशन होता है। जी बच्चों बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 को देखेंगे आप, और 10 नंबर कहता है which of the following is not true, सही नहीं है। तो बताओ बच्चों सही कौन सा नहीं है इसमें से? Number 1, there is no single proof method of teaching, कोई एक टीचिंग नहीं है, ये बात बिल्कुल सही है। No method is intrinsically good और बैड, ये भी बात सही है। Teachers are theoretical people, teachers theoretical person होते हैं। All methods can be adopted, बिल्कुल बच्चों कर सकते हैं, लेकिन जरा इसको बताओ कि टीचर्स थ्योरेटिकल होते हैं, क्या ये बात सही है बच्चों?
टीचर थ्योरेटिकल होता है, इसका मतलब प्रैक्टिकल नहीं होता। नहीं बच्चों, प्रैक्टिकल होता है। तो आंसर आपका थर्ड जाएगा, ये ट्रू नहीं है चारों में से। बिल्कुल ठीक हो गया बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन नंबर लिखा है आपका 11 पे, कहता है an open ended question allows for opinion as it has. तो बताओ बच्चों ओपन एंडेड क्वेश्चन के क्या आंसर हो सकते हैं? Not more than one answer, only one correct, two correct, या बच्चों more than one correct answer. कौन सा बिल्कुल फिट बैठेगा? एग्जैक्टली बच्चों बहुत अच्छे, ये डी बनेगा। मतलब एक से ज्यादा आंसर सही होते हैं, इसी को तो ओपन एंडेड कहते हैं। आपके कई सारे आइडियाज इसमें आ सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, अ क्लोज क्वेश्चन, ये खुद बताएँगे आप लोग। जो क्लोज्ड क्वेश्चन बच्चों हमारा होता है वो क्या, तीन आंसर होते हैं, चार आंसर होते हैं, दो या बच्चों एक आंसर होता है, खुद बताइए। बारह का डी, वेरी गुड भारती बहुत जल्दी आंसर किया है, गुड नाइस कृष्णा, आकांक्ष, सही बच्चे जा रहे हैं, आदर्श सभी ने सही किया है, बिल्कुल सही है। उसका बच्चों वन करेक्ट आंसर होता है, हमने पहले भी इसको एग्जाम्पल्स में देखा है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टीन पे, और देखो बच्चों थर्टीन क्या कहता है आपको, थर्टीन नंबर कहता है basically language is a form of activity, basically language is a form of activity and one learns a language through. तो बताओ बच्चों कोई किसी लैंग्वेज को कैसे सीखता है? ये बच्चों एक फॉर्म एक्टिविटी की, मेमोराइजेशन से, एक्टिविटी से, मिमिक्री से, या बच्चों मेथड से। थर्टीन का बी, बहुत अच्छे बच्चों, एक्टिविटी से। जो जो एक्टिविटी वो देखेगा उसी तरह से लैंग्वेज को लर्न करेगा और ये सबसे बेस्ट रहता है। एग्जैक्टली बच्चों बहुत अच्छे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन आ गया हमारा फोर्टीन। फोर्टीन कहता है बच्चों the objectives of teaching poetry, the objectives of teaching poetry is to enable the pupils to, इनका मकसद क्या होता है, क्या इनेबल करना है प्यूपिल्स को? तो बताओ बच्चों, इनहेंस देयर vocabulary, उनकी vocabulary को इनहेंस करना, promote, promote their thinking power, thinking power को प्रमोट करना, ग्रामर से अवेयर करना, या बच्चों develop the test of aesthetic sensibility. बड़े ध्यान से आंसर देंगे फोर्टीन का। बच्चों देखो जरा ध्यान से, अगर हम पोएट्री को पढ़ाते हैं तो इसका सबसे बड़ा, पोएट्री का मतलब क्या होता है? पोएम, लोरी कह दो आप, गाना कह दो, पोएम कह दो। देखो vocabulary का मतलब नहीं है, ग्रामर का मतलब नहीं है। अब देखो आपने आंसर ज्यादातर बच्चे करे थिंकिंग पावर को, लेकिन बच्चों जरा यहाँ पे देखो एस्थेटिक सेंसिबिलिटी। जब आप किसी पोएम को देखते हैं तो आपको उसमें आनंद आता है, आप उसे एंजॉय करते हैं, तो ये एस्थेटिक का मीन्स होता है बच्चों ब्यूटी, ब्यूटी से रिलेटेड सेंसिबिलिटी आपको मिलती है, आप उसमें ब्यूटी का अनुभव करते हैं। तो आंसर आपका फोर बनेगा, बहुत ध्यान से देखना है, है ना बच्चों।
जी वेरी नाइस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और देखते हैं 15 नंबर को। इन कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग, यानी कि बच्चों फिर से आपका क्या बन गया, सीएलटी वाला, CLT. Which one of the following is correct, कौन सा सही है? तो बताओ बच्चों, number 1 fluency in expression, grammatical accuracy, rules of grammar या मास्टरी ऑफ कंटेंट, किस पे आप फोकस करेंगे? अगर हम सीएलटी को देखते हैं तो बच्चों उसके बारे में इन तीनों में से किस क्या सही है? ओके, 15 का बिल्कुल बच्चों देखो मास्टरी ऑफ कंटेंट नहीं करते आप, कंटेंट की मास्टरी नहीं करते, ग्रामर की नहीं करते, एक्यूरेसी की नहीं, बल्कि बच्चों इसमें आप फ्लुएंसी पे सबसे बड़ा ध्यान देते हैं। यही तो सीएलटी है आपकी, इसमें मीन्स और एंड्स दोनों आपके कम्युनिकेशन होते हैं, तो इसका मतलब आपको कम्युनिकेशन की फ्लुएंसी आनी ही आनी है। तो आंसर बच्चों आप इसमें ए बनाएँगे। क्वेश्चन नंबर आते हैं बच्चों 16 पे, और 16 नंबर कहता है आपको according to H G Widdowson the best way of imparting grammatical competence is to. तो बताओ बच्चों best way of imparting grammatical competence क्या होगा? रोट मेथड के थ्रू, ग्राफिक स्किल्स के थ्रू, यूज एंड नॉट यूजेस, या बच्चों थ्रू द इंटरनेट। 16 का डी, थ्रू द इंटरनेट। देखो विडोसन के अकॉर्डिंग बताना है बच्चों आपको। विडोसन कहते हैं बच्चों थर्ड नंबर को, through use and not uses. समझ रहे हैं बात में आपको? उसके यूज के अकॉर्डिंग, जो भी उसका यूज लैंग्वेज का होगा हम उसी के अकॉर्डिंग उसको यूज करेंगे। ये ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस है वहां पे बात करने का मीन्स। तो बच्चों विडोसन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर 3 जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे और देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 17। देखो 17 में वो क्या कहता है, one of the fundamental principles of second language teaching. तो बताओ बच्चों सेकंड लैंग्वेज टीचिंग का फंडामेंटल प्रिंसिपल क्या है? एक्सप्लेनेशन, कंटेंटेशन, रिलैक्सेशन या बच्चों ग्रेजुएशन। अच्छा कोई बात नहीं भारती, ठीक है स्मृति, ओके गुड। बच्चों देखो ध्यान से, अगर मैं फंडामेंटल प्रिंसिपल कहूं सेकंड लैंग्वेज टीचिंग का तो बच्चों बताओ ग्रेजुएशन का तो कोई मीन्स ही नहीं है, रिलैक्सेशन कुछ होगा नहीं, कंटेंटेशन हो सकता है और एक्सप्लेनेशन। अब इन दो में से बताओ, एक्सप्लेनेशन की अगर हम बात करें तो 100% आप सेकंड लैंग्वेज को कब समझ पाएंगे, जब बच्चों उसको आपको एक्सप्लेनेशन मिलेगी।
ग्रामर मिलेगी। तो आंसर आपका फर्स्ट बन गया यहाँ पे। क्लियर है सब बच्चों को? क्योंकि हम बात कर रहे हैं fundamental principles of second language teaching की, एल टू को आपको पढ़ाना है, तो सबसे बड़ी बात यहाँ पे एक्सप्लेनेशन की आएगी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, role of English in India is that of. तो बताओ बच्चों, English का रोल इंडिया में कैसा है? The only language of communication, a second language, only language to be used for teaching, या बच्चों अ फॉरेन लैंग्वेज। 18 का बी, बहुत अच्छे बच्चों, वेरी गुड बच्चों, ये आंसर हमारा बी ही बनेगा, सीधी सी बात। अब देखो सब बच्चे देखेंगे, हमने कहा कि इसका जो स्टेटस है बच्चों वो कैसा है, एसएल। अब अगर मैं कह दूँ अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, अगर बच्चों हम कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग देखें तो ये एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज है। ये क्या है बच्चों? एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है जी बात। और अगर बच्चों मैं कह दूँ कि अकॉर्डिंग टू एनसीएफ 2005, तो बच्चों ये क्या बन जाएगी? ग्लोबल लैंग्वेज, ग्लोबल लैंग्वेज। तो जैसा हमारा क्वेश्चन होगा हम उसको उसी तरह से यूज करेंगे, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। बिल्कुल सही बात है बच्चों। और अगर मैं कह दूँ कि इंग्लैंड, मतलब सॉरी होल वर्ल्ड के लिए कैसी है, अगर मैं होल वर्ल्ड की बात करूँ तो भी बच्चों एक ग्लोबल लैंग्वेज बनेगी आपकी, ग्लोबल लैंग्वेज है ना, ये भी हमें ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों और देखते हैं 19 नंबर, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस कंबाइंस। अब आपको फिर से देखना है वही सीएलटी वाली कंडीशन। जो कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस होता है बच्चों वो किस किस को कंबाइन करता है? Number 1, grammatical competence and the ability of use structures only correctly, linguistic competence and grammatical competence, linguistic competence and the ability to use the language appropriately, या बच्चों grammatical competence and correct pronunciation. किसकी बात कर रहे हैं हम? कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस की बात कर रहे हैं। तो देखो हम इसमें देखें बच्चों तो ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस और लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस ये दो जगह पे सेम है, 1 और फोर्थ में और सेकंड और थर्ड में। ओके, ज्यादातर बच्चे सी दे रहे हैं। एग्जैक्टली बच्चों ये आंसर आपका सी बनेगा, क्योंकि सीधी सी बात है हम इसमें क्या यूज करते हैं, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस भी होगा और ability to use the language appropriately, बिल्कुल सही बात है। और यही हम किससे सीखेंगे, इंटरेक्शन से। जब हम मींस एंड एंड्स इंटरेक्शन को बनाएँगे बच्चों तो सबसे बड़ी बात हम यही सीखेंगे। तो आंसर आपका 19 का थर्ड बनेगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं बच्चों 20 पे, कहता है बेसिक लैंग्वेज स्किल्स हमारी क्या-क्या हैं, what are the basic language skills. बताओ बच्चों, teaching, learning, reading and writing, या listening, speaking, reading and writing, खुद बताइए आप लोग।
हमारी यहाँ पे बेसिक स्किल्स मैं आपको बता दूं बच्चों चार होती हैं आपकी एल एस आर डब्ल्यू, और याद रखेंगे अगर ये उल्टी पीछे उल्टी पुल्टी भी लिखी है, आगे पीछे करके लिखी है, सीक्वेंस सही नहीं है तो भी गलत है, ये इसी सीक्वेंस में होनी चाहिए। तो अगर हम देखें यहाँ पे सेकंड नंबर आपका आंसर जाएगा। बहुत अच्छे बच्चों, मैक्सिमम ने करेक्ट आंसर कर दिया है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 21, द स्ट्रक्चरल अप्रोच एम्फेसाइजेज ऑन। बताइए बच्चों स्ट्रक्चरल अप्रोच हमारी किस पे एम्फेसाइज करती है? Only vocabulary item, only phonemic item, difficult items, या बच्चों essential structures and vocabulary to be selected for teaching practices. बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल सही आंसर है आपका, फोर्थ बनेगा, एसेंशियल स्ट्रक्चर और vocabulary to be selected for the teaching practices. तो आंसर हमारा डी बन जाएगा। वेरी नाइस बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ज्यादा देर ना करते हुए। 22 हमारा देखो कैसा है। 22 कहते हैं which of the following is not true about the audio lingual method. तो बच्चों देखो फिर से ऑडियो लिंगुअल की बात आ गई है, तो बताओ इसमें क्या, language items are contextualised, attends to structure and form more than grammar, demands memorization of structure based dialogues, या बच्चों language learning is learning structure sounds और वर्ड्स। तो क्या आंसर देंगे आप ऑडियो लिंगुअल में? क्या इसमें आइटम्स कंसेप्चुअलाइज किए जाते हैं, कॉन्टेक्चुअलाइज किए जाते हैं, attention of the structure more than grammar, या बच्चों demands memorization of structure based, या फिर language learning is language learning structure sounds of words. Okay okay, ज्यादातर बच्चे टू का सी और डी कुछ भी बता रहे हैं। देखो बच्चों अगर मैं इसमें बात करूं फोर की कि language learning is learning structure, ये स्ट्रक्चरल पे पहुंच जाएंगे हम। ये किस पे पहुंच जाएंगे बच्चों? स्ट्रक्चर पे। ये लिखा है यहाँ पे demands memorization of structure based dialogues, तो सबसे बड़ी हमारी डायलॉग की हो गई। हम सबसे बड़ी बात डायलॉग की करेंगे, स्ट्रक्चर इसमें ऑलरेडी, तो आंसर आपका थर्ड बनेगा। गेटिंग बच्चों? एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुको बच्चों, वो कह रहे हैं ना नॉट ट्रू, एक मिनट रुको बच्चों। Items are contextualized, attends to structure and form more than grammar, demands memorization of structure based dialogues, language learning is language learning structures, sounds और words. हाँ जी बच्चों, बड़ी बात है, नोट यहां पे है तो वो कह रहा है नोट।
Language items context attends to structure form more than grammar. बच्चों ये जो सेकंड लिखा है आंसर आपका सेकंड जाएगा, थर्ड आंसर नहीं होगा, ये तो सही है, थर्ड और फोर्थ भी सही है, वन भी सही है। Attends to structure and form more than grammar, ये बात बनेगी आपकी। ग्रामर से ज्यादा आप स्ट्रक्चर और फॉर्म पे बेस्ड होते हैं, ये बात यहाँ पे ट्रू नहीं है ऑडियोलिंगुअल के बारे में, क्योंकि ऑडियोलिंगुअल में तो डायलॉग्स होते हैं, स्ट्रक्चर, साउंड्स, वर्ड्स होते हैं, कॉन्टेक्चुअलाइज वो ऑलरेडी होता है, तो सेकंड आप यहाँ पे आंसर बनाएँगे। जी बच्चों, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बन गया यहाँ पे, सेकंड। डन बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23। देखो 23 क्या कहता है, the desired goal in audiolingual method is. तो बताओ बच्चों ऑडियोलिंगुअल में हमारा डिजायर्ड मेथड क्या होता है, डिजायर्ड गोल क्या होता है? हमारे ऑडियोलिंगुअल में डिजायर्ड कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस होती है बच्चों, या linguistic and communicative competence, linguistic या फिर पैरालिंग्विस्टिक। एग्जैक्टली बच्चों, लिंग्विस्टिक भी होती है और कम्युनिकेटिव भी होती है, तो आंसर हमारा बी बनेगा, both linguistic and communicative. Very nice answer बच्चों का। अगले क्वेश्चन पे आते हैं 24। देखो फिर से आ गया क्वेश्चन 24 का, the audiolingual method forbids the use of. तो बताओ बच्चों ऑडियोलिंगुअल मेथड किस लैंग्वेज के यूज को मना करता है? टारगेट लैंग्वेज यानी एल टू, ड्रिलिंग यानी प्रैक्टिस, नहीं प्रैक्टिस की बात करता है, स्टूडेंट की नेटिव लैंग्वेज यानी एल वन, या बच्चों नेटिव स्पीकर लाइक प्रोनाउंसिएशन, ये तो कोई बात ही नहीं बनी, तो ये दो बात तो हटा देंगे। अब इनकी बात है एल टू को करता है या बच्चों एल वन को करता है, खुद बताइए। 100% प्रोहिबिट्स करने का मीन्स है वो थर्ड को करेगा, क्योंकि इसको तो सीखना ही है, इसी की पूरी प्रैक्टिस बनाएगा। तो जैसे डायरेक्ट मेथड यूज करता है एल टू को और एल वन को मना करता है, वही बात हमारी ऑडियोलिंगुअल में मिलती है बच्चों। राइट एवरीवन, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा बन गया 25। 25 में बच्चों कहता है what is not true about communicative language teaching. Communicative language teaching, communicative language teaching के बारे में कौन सा सही नहीं है, ट्रू नहीं है? तो बताओ बच्चों क्या सही नहीं है? There is no authoritative universally accepted model of communicative language teaching, या there is an integration of grammatical and functional teaching. वो नोट कह रहा है, not true. Goal of communicative language teaching is to develop linguistic competence, या फिर communicative competence includes both grammatical and social linguistic competence. बताइए बच्चों, तो बच्चों आंसर आप, आंसर आपका 100% सेकंड जाएगा कि it is an integration of grammatical and functional teaching. ठीक है जी, बाकी आप इसमें देखेंगे तो सारे के सारे सही बनेंगे। करेक्ट बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन नंबर देखते हैं 26 को। बताओ बच्चों, टर्म है हमारी कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस, तो इसको किसने कॉइन किया था, किसने सबसे पहले यूज किया था? देखो अगर यहाँ पे बच्चों होता नॉम चोम्स्की, अगर यहाँ पे चोम्स्की होता तो आंसर देते आप उसको, लेकिन चोम्स्की नहीं है तो आप किसको आंसर करेंगे बताओ? विडोसन को, विल्किंसन को, हैलिडे को या बच्चों डेल हाइम्स को? अच्छा 26 का बी आपने देखा है क्या? ये बच्चों आंसर डेल हाइम्स है। <coughs> आंसर जो इसका है डेल हाइम्स। मुझे क्यों पता है डेल हाइम्स, बताइए। एक बार इसको चेक कर लेते हैं क्वेश्चन को। Who coined the term communicative competence? हाँ बच्चों सही है आंसर, हमारा आंसर सही है। एक्चुअली इसको जो कॉइन किया था वो डेम, अ, डेल हाइम्स ने किया था। It was coined by Dell Hymes. Clear हो गया बच्चों? तो आंसर आपका 1 जाएगा, ना कि विडोसन। क्वेश्चन नंबर 27 पे आते हैं और 27 बच्चों कहता है आपसे इन कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग, फिर से CLT, meaning is insignificant, meaning is paramount, function and form are important, या बच्चों फॉर्म इज इंपॉर्टेंट। खुद बताइए आप, सीएलटी में हमारा क्या सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों होता है? एग्जैक्टली बच्चों सी बनेगा, बहुत अच्छे, function and form are paramount. अगले क्वेश्चन पे आते हैं 28, the teaching of composition, the teaching of composition is related to, ये बच्चों किससे रिलेटेड होती है बताओ? कंपोजिशन अगर मैं कहूँ बच्चों किसमें आता है, राइटिंग में, लिसनिंग में, रीडिंग में या फिर बच्चों स्पीकिंग में? बीआईसीएस और सीएलटी में मैं बताता हूँ आपको इशिका।
बिल्कुल बच्चों राइटिंग में आएगा, यानी मैं कह दूं आपको एडिट करना, एडिटिंग हो गई बच्चों, ड्राफ्टिंग हो गई आपकी, है ना, ड्राफ्टिंग हो गई, ड्राफ्टिंग, एडिटिंग, कंपोजिशन, कोहेरेंस, ये सारे के सारे आपकी क्वालिटी किसके हैं, राइटिंग के। मैं आपको बता दूं बच्चों सीएलटी में क्या होता है कि आपको बस इंटरेक्शन बनाना होता है, इंटरेक्शन, इसका मीन्स और एंड सारे इंटरेक्शन है, यानी बोलने के लिए बोलना है आपको, बोलना सीखने के लिए बोलना है। लेकिन जब आप बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ किसकी, जब बच्चों बात करते हैं आप, अ, लाइक सीएलटी के बीआईसीएस की, तो बीआईसीएस का बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल्स, यानी इसका मतलब है जो सोशल, सोशल हमारा इंटरेक्शन होता है, सोशल इंटरेक्शन, यानी दुनिया में जीने के लिए जो इंटरेक्शन बनता है वो हमारा बीआईसीएस में आता है। तो इसके थ्रू, ये तो मेथड होगा, इसके थ्रू हम इस चीज को सीखते हैं, ये समझ लीजिए आप। करेक्ट बच्चों। Question number 29, grammar should be taught. Grammar कैसे पढ़ाई जानी चाहिए? As an end itself, end की तरह से, means to achieve good command of only speaking and means of achieve good command of LSRW, या बच्चों as a means of achieve good command of writing only. तो ओनली राइटिंग या फिर स्पीकिंग एंड रीडिंग, या बच्चों एंड इटसेल्फ, या फिर चारों का एलएसआरडब्ल्यू का, खुद बताइए आप लोग। अच्छा, इट माइट बी, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल बच्चों सी बनेगा, बहुत अच्छे। देखो अब आपकी बहुत अच्छी पकड़ बन गई है, आप लोगों ने इतनी बढ़िया बढ़िया प्रैक्टिस की है कि आपकी अच्छी पकड़ बन गई है, अब आप एक सही आंसर को बड़ी जल्दी चूज कर पाते हो, इसे कहते हैं डिसीजन मेकिंग। और ये बच्चों सिर्फ प्रैक्टिस से आती है, पता है आपको इस बात का। अब आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 30 पे, आज का लास्ट क्वेश्चन बनेगा। कहता है कि poetry must primarily be taught for the sake of, ये बच्चों काहे के लिए पढ़ाई जानी चाहिए, पोएट्री को हम काहे के लिए पढ़ाते हैं? हाँ प्रोमिला, कोई नहीं बेटा, करोगे वहां पे, बहुत अच्छा करोगे वहां पे, ठीक है ठीक है बच्चों। हाँ डरना नहीं है कृष्णा, बस वर्क करके आना है अब तो, अब तो बहुत अच्छी तैयारी हो गई सब बच्चों की, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है अनुज, करेक्ट बात है बिल्कुल बच्चों। अगर हम इसमें देखें तो 100% ये मीनिंग के लिए नहीं, ग्रामर के लिए, साउंड सिस्टम के लिए, बल्कि म्यूजिक के लिए। पोएट्री हमारी हमें म्यूजिक देती है, क्योंकि बच्चों इसमें क्या होता है, इसमें राइम होती है, राइम, ये राइमिंग को लेके आती है। पोएट्री का मीन्स ही राइमिंग से होता है। Twinkle twinkle little star how I wonder what you are, जब तक राइम नहीं होगी, इसका मतलब म्यूजिक नहीं होगा, तब तक हम उसे कुछ भी नहीं कर सकते। तो poetry must primarily be taught for the sake of music. Done बच्चों, तो आंसर आपका डी बनेगा। तो बच्चों जहां तक मुझे लगता है आज के हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब मुझे बताइए, आज मैंने इसमें पैसेज नहीं लिया है, तो क्वेश्चन आपको बच्चों कैसे लगे? Was the questions good up to mark या फिर, uh, below the level of satisfaction?
ठीक है बच्चों, बहुत अच्छे, थर्टी का डी आंसर बनेगा आपका। ऑल राइट बच्चों, ऑल राइट, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर बच्चों इवनिंग में। कोशिश करते हैं कि इवनिंग में सब बच्चे मिलेंगे, हम भी आपसे मिलेंगे। इवनिंग के लिए क्वेश्चंस को रखते हैं। Thank you so much for being with me, have a great time. हाँ चांदनी, अच्छी बात है कि यही पूछ लिए जाएँ। <laughs> ठीक है बच्चों, बाय बाय एवरीवन।